हाय फ्रेंड्स, अभी मैं उड़ीसा के tikiri के hanuman mandir पर हूँ। इस वीडियो में मैं आपको ये मंदिर के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, जो कि एक भिन्न आकृति कला से बनाई गई है। tikiri एक छोटा सा शहर है। उड़ीसा का rayagada जिला मुख्यालय rayagada से तकरीबन सत्तर किलोमीटर पर है। यहाँ पर आप दोनों बस और ट्रेन से आ सकते हैं। यहाँ के नज़दीकी बस स्टॉप और रेलवे स्टेशन tikiri ही है। इस टाउन के पूर्व दिशा यानी शहर के मेन रोड के दाहिने तरफ शहर के पीछे श्री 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 संकट मोचन हनुमान जी की मंदिर है। यहाँ पर जाने के लिए कोई प्रोमिनेंट रास्ता तो नहीं है, लेकिन जब आप शहर को एंट्री करोगे, रास्ता के बाएं तरफ बस स्टैंड, थोड़ा आगे दाहिने तरफ पुलिस स्टेशन और थोड़ा सा आगे रास्ता के बाएं तरफ आई सी आई सी आई बैंक का A T M. A T M से थोड़ा आगे राइट साइड एक गली का रास्ता, जो कि इतना प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन फोर व्हीलर वगैरह जा सकता है। और इसके डेस्टिनेशन में एक सुंदर हनुमान जी की मंदिर स्थित है। रास्ता उतना अच्छा नहीं है, फिर भी ये रास्ते पर बहुत सारे लोग सुबह शाम चलते हैं जॉगिंग करने के लिए, ताकि जॉगिंग भी हो जाए और प्रभु का दर्शन भी। इस रास्ता पर जॉगिंग करने के लिए लोग इसीलिए प्रीफर करते हैं ताकि रास्ता थोड़ा पहाड़ी और कठिनाई है और शीर्ष पर एक सुंदर मंदिर होने के साथ watch tower है, जहाँ से पूरे शहर को लोग देख सकते हैं। मेन रोड से तकरीबन डेढ़ से दो किलोमीटर होगा ये मंदिर। रास्ता को पार करके हम पहुँचे हनुमान जी की मंदिर। टाइम लगभग चार बजने वाली है और अभी तक कोई लोगों की ज़्यादा भीड़ नहीं हुआ है। मंदिर नया है और बहुत सुंदर है। मंदिर को देखने से पता चलता है कि मंदिर की निर्माण थोड़ा साउथ इंडियन की कला और संस्कृति से मिलता जुलता है।
मंदिर के चारों तरफ डेवलपमेंटल वर्क तो चल रहा है, लेकिन वहाँ पर एक छोटा सा पार्क जैसा कुछ हो जाए तो ये जगह बहुत सारे पर्यटकों को आकर्षित कर सकता है। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा के फॉरेस्ट डिवीजन के एक तीन मंजिला watch tower है, जहाँ पर पब्लिक लोगों की जाने आने बिल्कुल फ्री है। तो चलो देखते हैं watch tower से मंदिर और शहर कितना अच्छा दिखता है। ये देखिए टावर की ग्राउंड फ्लोर, लगता है अभी अभी बना हुआ है। तो चलो ऊपर चल के देखते हैं। वाह, सो ब्यूटीफुल। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं मार्च के लास्ट वीक पर ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। धूप की वजह से पेड़ पौधा थोड़ा फीका दिखाई दे रहा है, फिर भी कितना सुंदर दिखता है यहाँ से ये जगह। एक दो महीने के बाद जब बारिश इस धरती पर छुएगा, पेड़ पौधा थोड़ा जब हरा भरा हो जाएंगे, कितना सुंदर दिखाई ना देगा ये जगह, थोड़ा इमेजिन कीजिए। सो फ्रेंड्स, कभी भी आप इधर आए तो इस जगह को एक बार ज़रूर आना। आशा करता हूँ यहाँ पर आने से आपके मन को थोड़ा सुकून मिल जाएगा। प्रकृति की इस सुंदरता को एंजॉय करते करते कब शाम हो गया हमें पता नहीं चला और शाम होते पूर्व हम यहाँ से रवाना हुए। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल में मैं उड़ीसा का ऐसे अनएक्सप्लोर्ड लोकेशन का वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you, नमस्कार, जय जगन्नाथ।